यहाँ हमारे मंच पर एक बहुत अच्छे रचनाकार हैं, गजलकार हैं, गीतकार हैं, जो ऐसे विषयों पर अपनी कलम चलाते हैं। वो लखनऊ की धरती से हमारे बीच आए हैं। इनका नाम ambrish thakur है। ambrish thakur साहब ने एक बहुत ही अच्छी रचना महाभारत पर की है और वो कहते हैं कि ये युद्ध सतत जारी है। मैं चाहता हूं अपनी प्रतिनिधि रचना के लिए आदरणीय ambrish thakur जी मंच पर आए। एक बार जोरदार तालियां बजा करके, जोरदार तालियां बजा करके स्वागत,
सोचिए, दमदार जी की इच्छा नहीं थी तब उन्होंने इतना सुनाया है, कहीं उनकी इच्छा हो जाती तो क्या होता। आप सबको प्रणाम करता हूं, बलिया की इस धरती को प्रणाम करता हूं, मंच को प्रणाम करता हूं।
स्वागत, स्वागत,
जैसा कि उन्होंने बोला है कि प्रतिनिधि रचना आखिरी में सुनानी है, मैं अपने परिचय से शुरू करता हूं
स्वागत है।
कि सुनिएगा, हम भी आठ साल पहले मेरा परिचय क्या होता था, जैसे लगा होता ना कि बिफोर और आफ्टर, तो मेरा भी जो परिचय है वो शादी से पहले और शादी के बाद है।
हाँ, हाँ, हाँ,
तो आइए सुनिए कि शादी से पहले आठ साल पहले हमारा परिचय क्या था कि हम भी किसी किताब के सूखे गुलाब हैं।
हम्म, वाह,
हम भी किसी किताब के सूखे गुलाब हैं। जुड़ जाना बलिया, जुगनू समझ रहे हो, मियां आफताब हैं।
हे, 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 हे।
हम भी, हम भी किसी किताब के सूखे गुलाब हैं, जुगनू समझ रहे हो, मियां आफताब हैं। ऊंचा है हर लिहाज से अपनी अना का कद, ऊंचा है, ऊंचा है आसमान से अपनी अना का कद, किरदार के हिसाब से हम बेहिसाब हैं।
हाँ, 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 हाँ। अरे वाह, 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 वाह,
और जिस तरह से पाप का घड़ा भरने पर मृत्यु हो जाती है, उसी प्रकार जब व्यक्ति का खुशियों का घड़ा भरता है तो उसकी शादी हो जाती है।
क्या बात है। है, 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 पूरा अनुभव
और फिर हमारा परिचय कैसे बदलता है कि हम भी जुड़ जाना, सुनिएगा कि हम भी किसी हसीन की रातों के ख्वाब थे।
है, है, है।
सुनिएगा पल्लवी जी, हम भी, हम भी किसी हसीन की रातों के ख्वाब थे, जुगनू समझ रहे हो, मियां आफताब थे।
हाँ,
और जब से हुई है शादी, जब से हुई है शादी, हम बेजुबां हुए। शादी से पहले मिलते बड़े लाजवाब थे, शादी से पहले मिलते बड़े लाजवाब थे।
हाँ, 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 हाँ। क्या बात है, वाह, स्वागत है।
दोस्तों, हमने राम को सुना, तो बस राम, अपने राम और उसके बाद प्रतिनिधि रचना पे आ रहा हूं।
हाँ, हाँ, प्रतिनिधि रचना सुनाइए। स्वागत,
चार पंक्तियां मैं बताता हूं कि मेरे राम कौन है। ये चार पंक्तियां मैं समर्पित करता हूं इसी बलिया की धरती के अवनीश कुमार यादव को, जो कारगिल के युद्ध में हमारे देश के लिए लड़े और शहीद हुए। ये चार पंक्तियां हैं कि बीच संघर्षों के एक अद्भुत कहानी हो गए।
क्या बात, वाह,
बीच संघर्षों के एक अद्भुत कहानी हो गए, जो जमी पे जंग लड़कर आसमानी हो गए।
वाह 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 वाह।
बीच संघर्षों के एक अद्भुत कहानी हो गए, जो जमी पे जंग लड़कर आसमानी हो गए। जंग है उन बांकरों पर जो गगन पर छा गए, जीत कर लंका hamare raam वापस आ गए, जीत कर लंका hamare raam वापस आ गए।
हाँ। अरे वाह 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 वाह, जोरदार तालियां, वाह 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 वाह,
दोस्तों, एक आ, कविता है मेरी महाभारत। मेरा मानना है कि जो महाभारत है वो आज भी हमारे बीच में चल रही है और हमारा चयन तय करता है कि हमारा पक्ष क्या है, हम कौरव हैं या पांडव हैं।
क्या बात है,
वो कविता आप सबके सामने रख रहा हूं, थोड़ा मन दे दीजिएगा एक बार, तो मैं इसे शुरू करता हूं।
स्वागत है, स्वागत है भाई, वाह।
कर रहा विलाप पाप, सुनिएगा, मैं जानता हूं इस कविता में सम्मोहन है, आप ताली बजाना भूलने वाले हैं, आप बस मन से इसे सुन लीजिएगा कि कर रहा विलाप पाप,
हाँ हाँ, स्वागत कर रहा विलाप पाप,
पढ़ रहे हैं धर्मराज। कर रहा विलाप पाप, पढ़ रहे हैं धर्मराज, संजय खड़ा सुना रहा है कौरवों का सर्वनाश।
वाह, क्या बात है,
कर रहा विलाप पाप, बढ़ रहे हैं धर्मराज, संजय खड़ा सुना रहा है कौरवों का सर्वनाश। सूर्य छुप गया कहीं और धरा भी हिल रही, सूर्य छुप गया कहीं और धरा भी हिल रही, ये कैसा वक्त आ गया, न दिन है ना निशा रही।
क्या बात, आह, वाह,
कर रहा विलाप पाप, बढ़ रहे हैं धर्मराज, संजय खड़ा सुना रहा है कौरवों का सर्वनाश। सूर्य छुप गया कहीं और धरा भी हिल रही, ये कैसा वक्त आ गया, न दिन है ना निशा रही।
ना निशा रही,
ये युद्ध एक प्रमाण है मनुष्यता की जीत।
वाह
ये युद्ध एक प्रमाण है मनुष्यता की जीत का, इसी में दिख रहा है फर्क द्वेष और प्रीत का।
वाह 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 वाह,
यह युद्ध एक प्रमाण है मनुष्यता की जीत का, इसी में दिख रहा है फर्क द्वेष और प्रीत का।
क्या बात,
अभी खत्म नहीं हुआ सौरभ भैया, अभी अभी खत्म नहीं हुआ, ये युद्ध अब भी जारी है, अभी भी पांडु पुत्र हैं, अभी भी वंशीधारी है।
हाँ, वाह,
अभी अभी खत्म नहीं हुआ, ये युद्ध अब भी जारी है, अभी भी पांडु पुत्र हैं, अभी भी वंशीधारी है, अभी भी वीर कर्ण के ज्ञान चक्षु बंद हैं, अभी भी द्रोणाचार्य के अंतर हृदय में द्वंद है।
क्या बात, वाह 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 वाह।
अभी भी अभी भी वीर कर्ण के ज्ञान चक्षु बंद हैं, अभी भी द्रोणाचार्य के अंतर हृदय में द्वंद है।
अभी द्वंद है,
परंतु मित्र देखना ये युद्ध हारना नहीं, परंतु मित्र देखना ये युद्ध हारना नहीं, अधर्म के समक्ष अपने अस्त्र डालना नहीं, तुम्हें शपथ है सत्य की, स्वयं तुम्हारे रक्त की।
ये युद्ध हारना नहीं, वाह। वाह वाह।
परंतु मित्र देखना ये युद्ध हारना नहीं, अधर्म के समक्ष अपने अस्त्र डालना नहीं, तुम्हें शपथ है सत्य की, स्वयं तुम्हारे रक्त की। तुम्ही में आज भीष्म है, तुम्ही में आज पार्थ है, तुम्ही में, तुम्ही में आज भीष्म है, तुम्ही में आज पार्थ है, तुम्हारे हाथ में ही आज द्रौपदी की लाज।
अरे वाह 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 वाह।
तुम्ही में आज भीष्म है, तुम्ही में आज पार्थ है, तुम्हारे हाथ में ही आज द्रौपदी की लाज है। तुम आज भी समर्थ हो, पुनः विजय तुम्हारी है।
क्या बात है।
ये युद्ध अब भी जारी है, युद्ध अब भी जारी है।
अरे वाह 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 वाह।
बहुत बहुत धन्यवाद बलिया, बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या।